हेलो एवरीवन, आज हम आपको बताएंगे कि creatinine level को नेचुरल यानी कि घरेलू तरीके से कैसे कम किया जा सकता है। तो सबसे पहले जानते हैं कि creatinine होता क्या है, वो हमारी बॉडी में बनता कैसे है। मानव शरीर में creatinine सामान्य मसल्स के टिश्यूज के टूटने से बनता है। एक व्यक्ति के पास जितने अधिक मसल्स होते हैं उनके शरीर में उतना ही creatinine बढ़ने की संभावना होती है। मानव शरीर में creatinine का बढ़ना मसल्स की मात्रा और किडनी के काम करने की कैपेसिटी पर निर्भर करता है, जिसके लिए सामान्य रूप में बन टेस्ट और urine प्रोटीन टेस्ट किया जाता है, जिससे पता चलता है कि आपका creatinine level कितना है। इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने creatinine level को कंट्रोल में रखें और इसके लिए आप कुछ नेचुरल तरीके अपना सकते हैं, जिसमें सबसे पहला है पानी। creatinine को कम करने के लिए सबसे आसान और महत्वपूर्ण उपाय है रोजाना नियमित रूप से पिया गया पानी। जिनका creatinine level अधिक है तो उन्हें कितनी मात्रा में पानी पीना चाहिए डॉक्टर उन्हें बताएंगे। ये आदत आपके शरीर में मौजूद creatinine को बाहर निकालने में मदद करेगी। अगर आपके शरीर में creatinine level बढ़ता है तो इससे शरीर में डिहाइड्रेशन का भी खतरा बढ़ जाता है, जिसे दूर करने के लिए पानी पीना बहुत ज़रूरी है। पानी आपकी किडनी को अंदर से साफ करने के लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि जब आप पानी पीते हैं तो ये हमारे शरीर में जमा टॉक्सिन्स को urine के माध्यम से बाहर कर देता है, जिससे कि आपकी किडनी और आपकी हेल्थ दोनों ठीक रहते हैं। दूसरे उपाय के रूप में कुछ खास आहार जो आपके creatinine level को कम करते हैं, जिसमें कि आप अपनी डाइट में मौसमी फल, अनाज, सब्जियां और डॉक्टर की सलाह लेकर डेयरी प्रोडक्ट्स को शामिल कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों में पानी और इलेक्ट्रोलाइट सही मात्रा में मौजूद होता है, जो आपके शरीर में डिहाइड्रेशन को कम करने में मदद करते हैं। ये सभी चीज़ें आपकी किडनी के लिए काफ़ी ज़्यादा लाभकारी होती हैं और साथ ही ये आपके creatinine level को कम करने में भी मदद करती हैं। इसके अलावा इसमें मौजूद फाइबर आपके शरीर में मौजूद टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में सहायक है, जिससे कि आपके शरीर में creatinine की मात्रा कम होती है। तीसरा उपाय है योग और प्राणायाम। आपने कुछ आसन जैसे कि अर्ध मत्स्येंद्रासन, पवन मुक्तासन और भुजंगासन का अभ्यास कर सकते हैं। ये आपके शरीर के मेटाबॉलिज्म को बढ़ाने में सहयोग करते हैं और creatinine level को भी कम करने में सहायक होते हैं। प्राणायाम जैसे कि अनुलोम विलोम और भ्रामरी आपके शरीर को एक्टिव रखते हैं, साथ ही ये आपके ब्लड सर्कुलेशन को भी ठीक रखते हैं। जब आपका ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है तो इससे आपकी किडनी भी अपना काम ठीक से कर पाती है। इसके अलावा ज़रूरी है कि आप व्यायाम पर खास ध्यान दें, जिसमें कि आपको रोज़ाना सुबह कम से कम 20 मिनट तक टहलना चाहिए।
जिससे कि आपका शरीर एक्टिव रहता है। साथ ही रोज़ाना व्यायाम करने से आपके शरीर में पानी की कमी नहीं होती, जिससे कि आप डिहाइड्रेशन से बचे रहते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शरीर में पानी की सही मात्रा आपके बढ़ते creatinine लेवल को कम करने में मदद करती है। बढ़ते creatinine को कम करने के लिए ज़रूरी है कि आप अपनी रोज़ाना की डाइट का खास ध्यान रखें। अगर आपके शरीर में creatinine लेवल बढ़ गया है और आप इसे कम करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको अपनी रोज़ाना की डाइट में कुछ बदलाव करने होंगे। creatinine लेवल को कम करने के लिए आपको अपनी डाइट में कुछ चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए, जैसे मैदे से बनी चीज़ें, रिफाइंड चीनी और पैकेज फूड। इन चीज़ों में मौजूद केमिकल्स और एडिटिव्स आपके शरीर को नुकसान पहुंचा सकते हैं और आपके creatinine लेवल को बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा आपको अपनी डाइट में प्रोटीन भी कंट्रोल रखना होगा। अधिक मात्रा में प्रोटीन खाने से आपके शरीर में creatinine का लेवल बढ़ सकता है, इसलिए आपको प्रोटीन लिमिटेड अमाउंट में ही लेना चाहिए, जिसके लिए कि आप दूध, दही, पनीर को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, आपको सिर्फ वही डेयरी प्रोडक्ट यूज़ करने हैं जो गाय के दूध या फिर डबल टोन दूध से बने हों। अपने creatinine लेवल को कम करने के लिए आपको एक और ख़ास चीज़ अवॉइड करनी चाहिए, जो है तनाव। जी हाँ, तनाव आपके शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक हो सकता है, क्योंकि ये आपके शरीर में हार्मोन्स के लेवल को बढ़ाता है, जो आपकी किडनी और आपके शरीर को नुकसान पहुंचा सकता है। जिसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने लाइफस्टाइल में कुछ बदलाव करें, जिसमें कि आप कुछ प्राणायाम, योग और दोनों आंखों को बंद कर कर ध्यान कर सकते हैं। इससे आपका तनाव कम होगा और आपका creatinine लेवल भी सामान्य बना रहेगा। तो ये हैं कुछ खास उपाय जो आपके बढ़ते creatinine लेवल को कम करने में सहायक माने जाते हैं। इन सभी चीज़ों को अपनाकर आप अपने creatinine लेवल को नेचुरल तरीके से कम कर सकते हैं। तो ये हैं कुछ नेचुरल वेज जो कि आपके creatinine लेवल को सामान्य कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। अगर आप या आपका कोई अपना किडनी की समस्या से परेशान है तो इसके लिए आप कर्मा आयुर्वेदा से इलाज ले सकते हैं। कर्मा आयुर्वेदा ने अब तक डेढ़ लाख से अधिक मरीजों को ठीक किया है। कर्मा आयुर्वेदा आपको पूरी तरह से प्राकृतिक इलाज देता है और आप Dialysis और किडनी ट्रांसप्लांट जैसी तकलीफों से दूर रहते हैं। अगर आप किडनी से जुड़ी किसी भी परेशानी में हैं और एक अच्छा और बेहतर उपाय चाहते हैं तो आप कर्मा आयुर्वेदा से संपर्क कर सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको किडनी के लिए अन्य आहार के बारे में जानकारी चाहिए तो आप हमारे और वीडियोस भी देख सकते हैं। साथ ही आप अपने सुझाव और सवाल हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।